ग्वालियर राजघराने में आज गम का माहौल है क्योंकि राजमाता माधवी इस दुनिया को अलविदा कर चुके हैं। बुधवार को उन्होंने दिल्ली के एम्स अस्पताल में अंतिम सांस ली, जिसके बाद न सिर्फ दिल्ली बल्कि समूचे मध्य प्रदेश में शोक की लहर दौड़ गई। केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia के कार्यालय से जारी बयान में कहा गया है कि बड़े दुख के साथ यह साझा करना चाहते हैं कि राजमाता साहब नहीं रही। केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia की माता व ग्वालियर राजघराने की राजमाता madhavi raje scindia जी का इलाज पिछले दो महीने से दिल्ली के एम्स अस्पताल में चल रहा था। पिछले दो सप्ताह से स्थिति बेहद क्रिटिकल थी। आज सुबह नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर उन्होंने दिल्ली के एम्स अस्पताल में आखिरी सांस ली। सत्तर साल की माधवी राजे लंबे समय से बीमार चल रही थी। पंद्रह फरवरी को उन्हें एम्स में भर्ती किया गया था और तब से ही उनकी तबीयत लगातार खराब होती चली गई। दिल्ली के एम्स से जुड़े सूत्रों का कहना है कि पिछले कुछ दिन से वो वेंटिलेटर पर थीं और जिंदगी के लिए संघर्ष कर रही थीं। उन्हें पंद्रह फरवरी को एम्स में भर्ती किया गया था। उन्हें सेप्सिस के साथ साथ निमोनिया भी हो गया था। बीजेपी के कद्दावर नेता और केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia की मां राजमाता madhavi raje scindia मूल रूप से नेपाल की रहने वाली थी। उनका नेपाल के राजघराने से संबंध था। उनके दादा जुद्ध शमशेर बहादुर नेपाल के प्रधानमंत्री थे। साल उन्नीस सौ छियासठ में उनका माधव राव सिंधिया के साथ विवाह हुआ था। jyotiraditya scindia को अपनी मां के काफी करीब माना जाता है। मां की तबीयत ठीक नहीं होने की वजह से jyotiraditya scindia बीजेपी के कार्यक्रमों से भी दूर रहे। सिर्फ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के कार्यक्रम में शामिल हुए थे। इसके बाद से वे लगातार दिल्ली में ही बने हुए थे। चुनाव प्रचार के दौरान भी बीच-बीच में दिल्ली का दौरा करते रहे। चुनाव प्रचार थमते ही ज्योतिरादित्य का पूरा परिवार दिल्ली आ गया था। jyotiraditya scindia की मां के निधन पर सीएम योगी ने शोक जताया है। सीएम योगी ने एक्स पर लिखा है, माननीय केंद्रीय मंत्री श्री jyotiraditya scindia जी की पूज्य माता जी का निधन अत्यंत दुखद है। मेरी ओर से उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि। मेरी संवेदनाएं शोकाकुल परिजनों के साथ हैं। प्रभु श्री राम से प्रार्थना है कि दिवंगत पुण्य आत्मा को अपने श्री चरणों में स्थान और शोक संतप्त परिजनों को यह दुख सहने की शक्ति प्रदान करें। इधर मध्य प्रदेश के सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने भी ग्वालियर की राजमाता के निधन पर दुख जताया है। उन्होंने एक्स पर लिखा, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं केंद्रीय मंत्री माननीय श्री jyotiraditya scindia जी के पूज्य माता श्रीमती madhavi raje scindia के निधन का हृदय विचारक समाचार प्राप्त हुआ। मां जीवन का आधार होती है, उनका जाना जीवन की अपूर्ण क्षति है। बाबा महाकाल से दिवंगत पुण्य आत्मा को अपने श्री चरणों में स्थान और परिजनों को ये गहन दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करने की प्रार्थना करता हूँ। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी rajmata scindia के निधन पर शोक जताया है। उन्होंने एक्स पर लिखा, स्वर्गीय श्री माधव राव सिंधिया की धर्मपत्नी एवं श्री jyotiraditya scindia जी की माताजी श्रीमती madhavi raje scindia जी के निधन का समाचार अत्यंत दुखद और पीड़ादायक है। मैं शोक संवेदना व्यक्त करते हुए दिवंगत आत्मा की शांति और सिंधिया परिवार को यह असीम दुख सहने की शक्ति देने के लिए ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ।